Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप Australia vs Pakistan के होने वाले ओडीआई मैच में अगर आप dream11 टीम लगाना चाहते हैं और रैंक वन लाकर करोड़ों की राशि वॉन करना चाहते हैं तो किस तरह से आप टीम को क्रिएट करेंगे जिससे जो है आपके सभी प्लेयर जो है ड्रीम टीम में आ जाए। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि कोई भी आप प्लेयर को सिलेक्ट करते हैं तो सिलेक्ट करने से पहले आप जो है एक काम कीजिए कि स्कोर को प्रेडिक्ट करके टीम को क्रिएट कीजिए, तब आपका जो है रैंक वन आने का संभावना जो है बहुत ज़्यादा हो जाएगा। फॉर एग्जांपल, अगर यहाँ पे सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करते हैं और पाकिस्तान जो है बाद में बैटिंग करते हैं, तो ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करके जो है तीन सौ, तीन सौ दस रन बनाकर सात विकेट गिरा है ऑस्ट्रेलिया का, और सेकेंड इनिंग में जो है और सेकेंड इनिंग में पाकिस्तान जो है दो सौ अस्सी रन बनाकर ऑल आउट हो गए। तो अगर इस तरह से स्कोर कार्ड रहेगा तो यहाँ पे जो है प्लेयर को सिलेक्ट करने में और कैप्टन और वाइस कैप्टन चुनने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि Australia vs Pakistan का तीन ओडीआई मैच होने वाला है, जो कि पहला चार नवंबर को, दूसरा आठ नवंबर को और तीसरा जो है दस नवंबर को मैच होने वाला है। अब यहाँ पे बात आती है कि किस तरह से जो है स्कोर को प्रेडिक्ट किया जाए और टीम को क्रिएट किया जाए। तो यहाँ पे सबसे पहले Australia vs Pakistan पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे, यहाँ पे आपको जो है मोर मैच का ऑप्शन है, सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको आना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे और नीचे आना है, यहाँ पे आपको और यहाँ पे आपको लिखा होगा ओडीआई मैच। जो भी ओडीआई मैच होगा ओडीआई यहाँ पे लिखा होगा। जैसे कि यहाँ पे आप देखते हैं ओडीआई वन ऑफ, यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा हुआ है ODI one of three Australia versus Pakistan, एक दो तीन ओडीआई मैच लिखा हुआ है। तो यहाँ पे तीनों मैच का स्कोर कार्ड देखिए। तो यहाँ पे सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करके तीन सौ तेरह रन बनाए, तीन सौ तेरह रन बनाकर सात विकेट खोए, जबकि पाकिस्तान सेकेंड इनिंग में दो सौ पच्चीस रन बनाकर ऑल आउट हो गए। तो अगर इस तरह से जो है स्कोर कार्ड को प्रिडिक्ट करेंगे तो जो है आपको टीम को क्रिएट करने में जो है काफ़ी मदद मिलेगी और रैंक वन आने का संभावना बहुत अधिक बढ़ेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि Australia vs Pakistan तो तीन सौ अड़तालीस पर आठ विकेट। उसके बाद दूसरा हम देखते हैं दूसरे इनिंग में तीन सौ उनचास रन पर चार विकेट। अब यहाँ पे देख सकते हैं तीसरे, तीसरा ओडीआई मैच में Australia vs Pakistan का ऑस्ट्रेलिया दो सौ दस पे ऑल आउट, जबकि पाकिस्तान एक दो सौ चौदह रन बनाकर एक विकेट खोए और पाकिस्तान जो है मैच विन कर गए। तो यहाँ पे देखते हैं एक ओडीआई मैच और है, ऑस्ट्रेलिया तीन सौ सड़सठ रन बनाकर नौ विकेट खोए, जबकि पाकिस्तान तीन सौ पाँच पे ऑल आउट। और यहाँ पे होगा देखते हैं, अब यहाँ पे नहीं है। अब यहाँ पे बात आती है कि किस तरह से टीम को क्रिएट किया जाए। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि dream11 एप्लीकेशन में आना होगा। उसके बाद लाइनअप के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे अब यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे जो भी प्लेयर सिलेक्ट है उसको मैं हटा देता हूँ। अब यहाँ पे तीनों मैच में जो है एक ही प्रकार से एक ही प्रकार से प्लेयर को सिलेक्ट करेंगे, तब जो है तीनों में से तीनों में से अगर एक मैच में भी आपका टीम जो बनाए वो चल गया, तीनों मैच में वन टू थ्री तीनों मैच में आपको जो है स्कोर कार्ड एक प्रिडिक्ट करना है और उसी स्कोर कार्ड पे तीनों मैच में उसी तरह से टीम को क्रिएट करना है।
तब जाकर जो है आपका जो है रैंक वन आने की संभावना रहेगा। अगर अलग अलग प्रकार से टीम बनाएंगे तो न एक में आएगा, न दो में आएगा, न तीसरा में आएगा। तो यहाँ पे जो है एक तरफ से जो है सात प्लेयर को आपको सिलेक्ट करना है और दूसरी तरफ से चार प्लेयर को सिलेक्ट करना है। तो यही नियम आपको तीनों मैच में लगाना है। जैसे कि आप जो है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सात प्लेयर सेलेक्ट करते हैं और पाकिस्तान की तरफ से चार प्लेयर सेलेक्ट करते हैं। तो यही तीनों मेथड, चाहे कोई भी सिचुएशन आ जाए मैच में जो है एक ही प्रकार से आपको टीम को क्रिएट करना है। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सात प्लेयर, पाकिस्तान की तरफ से चार प्लेयर। अगर आप पाकिस्तान की तरफ से सात प्लेयर सेलेक्ट करते हैं और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से चार प्लेयर सेलेक्ट करते हैं तो तीनों मैचों में आपको जो है पाकिस्तान की तरफ से चार प्लेयर, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सात प्लेयर, पाकिस्तान की तरफ से सात प्लेयर, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सात प्लेयर और पाकिस्तान की तरफ से सात प्लेयर, जबकि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सात चार प्लेयर को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी तरफ से एक छोटी जानकारी। अगर ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। Thanks for watching this video.